Class twelve, chapter one, ईंटें मनके व अस्थियाँ। इस अध्याय से संबंधित अति लघुत्तरात्मक प्रश्न हम पूर्व में कर चुके हैं। आज हम लघुत्तरात्मक प्रश्नों की श्रृंखला शुरू कर रहे हैं। तो आइए विद्यार्थियों, मेरे साथ जुड़िए और आगे बढ़िए। ये सभी प्रश्न आपकी बोर्ड की कक्षाओं में बहुत ही उपयोगी होंगे। साथ ही साथ एक आदर्श उत्तर किस प्रकार से लिखा जाता है, इसकी भी हमें जानकारी प्राप्त होगी। उत्तर लिखते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि प्रश्न में पूछा गया सभी तथ्यों को हम क्रमबद्ध रूप से प्रस्तुत कर सकें। तो आइए विद्यार्थियों, आज का पहला प्रश्न। मोहनजोदड़ो एक नियोजित शहरी केंद्र था, स्पष्ट कीजिए। उत्तर, मोहनजोदड़ो दो भागों में विभाजित था। एक भाग छोटा है जो ऊंचाई पर बनाया गया है, जिसे दुर्ग कहा जाता है, तथा दूसरा भाग अपेक्षाकृत अधिक बड़ा है जो नीचे बनाया गया है, जिसे निचला शहर कहा जाता है। विद्यार्थियों, हड़प्पा सभ्यता के लगभग सभी स्थानों पर दो भागों में हमें विभाजन मिलता है। एक भाग दुर्ग है, दूसरा निचला शहर कहा जाता है। दूसरा बिंदु, दुर्ग को दीवार से घेरा गया था तथा निचला शहर भी दीवार से घेरा गया था। इससे तात्पर्य यह हुआ कि दुर्ग व निचला शहर दोनों को परकोटों से घेरा जाता था। पहले शहर का नियोजन किया गया था और फिर उसके अनुसार शहर को बसाया गया था। किसी भी शहर को बसाने से पूर्व उसकी प्लानिंग की जाती है। वही कार्य मोहनजोदड़ो के निर्माण के समय में भी किया गया। पहले नियोजन किया गया, फिर उसी के अनुसार शहर को बसाया गया। तीसरा बिंदु, ईंटें एक निश्चित अनुपात चार अनुपात दो अनुपात एक में होती थी। संपूर्ण सिंधु घाटी सभ्यता के सभी स्थलों में ईंटों का एक ही अनुपात पाया गया है। अगला बिंदु, सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। मुख्य मार्ग अधिक चौड़ा व गलियां अपेक्षाकृत कम चौड़ी थी। विद्यार्थियों, इस प्रकार हम देखते हैं कि इन सभी विशेषताओं से हमें यह पता चलता है कि मोहनजोदड़ो एक शहरी केंद्र था और यहाँ की जो बसावट थी शहर के समान थी। आइए अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न नंबर दो, हड़प्पा सभ्यता की कृषि प्रौद्योगिकी का वर्णन कीजिए। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। उत्तर, हड़प्पा सभ्यता की कृषि प्रौद्योगिकी की निम्न विशेषताएं हैं। पहली विशेषता, खेत जोतने के लिए बैलों का और हलों का प्रयोग किया जाता था। विद्यार्थियों, हड़प्पा के लगभग सभी स्थलों से हमें बैलों की मिट्टी की मूर्तियां व खिलौने प्राप्त हुए हैं। साथ ही साथ हलों के भी प्रतिरूप प्राप्त हुए हैं। इससे स्पष्ट हो जाता है कि खेत जोतने के लिए बैलों और हलों का प्रयोग किया जाता था। दूसरा बिंदु, हड़प्पा निवासी लकड़ी के हत्थे में बिठाए गए पत्थर के फलकों या धातु के औजारों का प्रयोग करते थे।
तीसरा बिंदु, हड़प्पा निवासी कुओं तथा जलाशयों से प्राप्त पानी का प्रयोग सिंचाई के लिए करते थे। यह बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है कि हड़प्पा निवासी कुओं व जलाशयों को खेती के लिए प्रयोग करते थे, कृषि के लिए प्रयोग करते थे। सिंचाई के लिए नहरों का भी उपयोग किया जाता था और इसका एक उदाहरण है, अफगानिस्तान में शोरतुगई नामक स्थान पर नहरों के हमें अवशेष मिलते हैं। विद्यार्थियों, यहाँ पर एक अति लघुत्तरात्मक प्रश्न भी बनता है कि मोहनजोदड़ो में या हड़प्पा सभ्यता में नहरों के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त होते हैं? तो हमारा उत्तर होगा हड़प्पा सभ्यता में अफगानिस्तान में शोरतुगई नामक स्थान से नहरों के अवशेष प्राप्त होते हैं। चौथा बिंदु, राजस्थान में कालीबंगा से प्राप्त साक्ष्यों के अनुसार दोहरी कृषि की जाती थी। इस प्रकार विद्यार्थियों, हमें हड़प्पा सभ्यता की कृषि प्रौद्योगिकी की जानकारी इन बिंदुओं के माध्यम से होती है। यहाँ पर एक अति लघुत्तरात्मक प्रश्न भी बनता है कि हड़प्पा सभ्यता के किस स्थल से दोहरी कृषि की जाने के साक्ष्य मिलते हैं? तो हमारा उत्तर होगा राजस्थान में कालीबंगा से दोहरी कृषि के साक्ष्य हमें उपलब्ध होते हैं। प्रश्न नंबर तीन, हड़प्पा सभ्यता की जल निकास प्रणाली का वर्णन कीजिए। हड़प्पा सभ्यता अपनी जल निकास प्रणाली के लिए पहचानी जाती है, इससे संबंधित हम उत्तर लिखते हैं। पहला बिंदु, हड़प्पा शहरों में नालियाँ बनी हुई थी। पहले नालियों के साथ गलियों को बनाया गया था और फिर उनके आसपास आवासों का निर्माण किया गया था। यह महत्वपूर्ण तथ्य है कि पहले नालियाँ बनाई जाती थी, उसके पश्चात उनके साथ मकान बनाए जाते थे। दूसरा बिंदु, घरों के गंदे पानी को गलियों की नालियों से जोड़ने के लिए प्रत्येक घर की कम से कम एक दीवार गली से सटी हुई होना आवश्यक था। तीसरा बिंदु, घरों की नालियाँ पहले एक होदी या मलकुंड में खाली होती थी। घर के बाहर एक मलकुंड बना हुआ होता था, जहाँ से घर का गंदा पानी बहता हुआ पहले वहाँ जाता, जिससे कि जो भारी पदार्थ हैं, अवशिष्ट पदार्थ हैं, वो वहाँ जमा हो जाते हैं और बाकी का पानी आगे निकल जाता था। इस प्रकार गंदा पानी गली की नालियों से बह जाता था। चौथा बिंदु, नालियों की सफाई की उचित व्यवस्था की गई थी। विद्यार्थियों, हमने जब अध्ययन कर रहे थे तो हमने देखा था कि नालियों की सफाई की वहाँ उचित व्यवस्था थी। वहाँ हमें कचरों के ढेर मिले हैं, उससे ये तात्पर्य निकलता है कि उनकी बराबर सफाई की जाती थी और नालियाँ सफाई की वजह से नियमित रहती थी और यह हड़प्पा सभ्यता की एक बहुत ही महत्वपूर्ण विशेषता है। प्रश्न नंबर चार, मोहनजोदड़ो की विशाल स्नानागार का वर्णन कीजिए। विद्यार्थियों, मोहनजोदड़ो में हमें एक विशाल स्नानागार मिला है, उसका हम अध्ययन करते हैं। मोहनजोदड़ो की विशाल स्नानागार की विशेषताएँ निम्न प्रकार हैं। पहली, ये चारों ओर एक गलियारे से घिरा हुआ एक आयताकार जलाशय है जो आंगन में बना हुआ है। विद्यार्थियों, मोहनजोदड़ो का विशाल स्नानागार आयताकार है और ये चारों तरफ़ एक गलियारे से घिरा हुआ है। दूसरा बिंदु, इसके उत्तरी व दक्षिणी भागों में दो सीढ़ियाँ बनी थी जो इसके तल तक जाती थी। स्नानागार के तल तक जाने के लिए, इसकी साफ़ सफ़ाई करने के लिए सीढ़ियाँ बनी हुई है जो उत्तरी और दक्षिणी दोनों भागों में स्थित थी। तीसरा बिंदु, इसके तीनों ओर कक्ष बने हुए थे जिनमें से एक में बड़ा कुआँ था। जलाशय से पानी एक नाले, बड़े नाले में बहता था। इसके उत्तर में एक गली के दूसरी ओर एक अपेक्षाकृत छोटी संरचना थी जिसमें आठ स्नानागार बने हुए थे। विद्यार्थियों, स्नानागार के चारों ओर गलियारा और गलियारे के पास में आठ स्नानागार बने होना इस बात का द्योतक है कि जब भी कोई सार्वजनिक कार्य होते थे, सार्वजनिक रूप से जल से संबंधित कोई कार्य किए जाते थे तो स्नानागार में स्नान करने के पश्चात वस्त्र इत्यादि बदलने के लिए आप पास में बनी हुई छोटी संरचनाओं में जाकर वस्त्र बदल सकते थे या स्नान भी कर सकते थे। और पानी की व्यवस्था के लिए एक बड़ा कुआँ होता था जिसका पानी इस स्नानागार में आता था। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर पाँच, हड़प्पा वासियों के पश्चिमी एशिया के साथ व्यापारिक संबंधों का वर्णन कीजिए। विद्यार्थियों, हड़प्पा एक संकुचित सभ्यता नहीं थी। यहाँ से विश्व की अन्य सभ्यताओं के साथ भी व्यापारिक संबंध होते थे। इसके ऊपर हम दृष्टिकोण डालते हैं। उत्तर, हड़प्पा सभ्यता काल में व्यापार का विकास। हड़प्पा निवासियों का व्यापार उन्नत था तथा व्यापार जल तथा थल दोनों मार्गों से होता था। दूसरा बिंदु, नागेश्वर तथा बालाकोट से शंख, अफ़गानिस्तान, शोरतुगई से लाजवर्त मणि, तांबा, खेतड़ी राजस्थान से मंगाया जाता था। तीसरा बिंदु, हड़प्पा के लोग ईरान, मेसोपोटामिया, अफ़गानिस्तान आदि देशों के साथ व्यापारिक संबंध स्थापित करते थे। ओमान से तांबा मंगाया जाता था। चौथा बिंदु, ओमान, बहरीन तथा मेसोपोटामिया से सामुद्रिक मार्ग से संपर्क था। विद्यार्थियों, इस प्रकार हम देखते हैं कि हड़प्पा एक वैश्विक सभ्यता थी। इसका संबंध विश्व के अन्य स्थलों से भी था और व्यापारिक संबंधों की वजह से यह सभ्यता बहुत अधिक फली फूली। विद्यार्थियों, आज हमने पाँच प्रश्न किए हैं और कोशिश की है कि इनका एक आदर्श उत्तर किस प्रकार से लिखा जा सकता है, उस पर हमने दृष्टिकोण डाला है। आने वाले समय में इसी प्रकार हम निरंतर जुड़े रहेंगे और महत्वपूर्ण प्रश्नों को आपके सामने लाते रहेंगे। इस मेरे साथ जुड़े रहिए और आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।